rajbhasha के अध्ययन के क्रम में यह तीसरा पाठ है। राजभाषा के अध्ययन में हमने जो वीडियो बनाया है उसके दो पार्ट पहले ही अपन यूट्यूब पे डाल चुके हैं। अब हम ये तीसरे पार्ट में rajbhasha niyam 1976 के बारे में जानेंगे, उसका अध्ययन करेंगे। rajbhasha niyam 1976 का परिचय एक बार प्राप्त कर लेते हैं। rajbhasha niyam 1976 यथा संशोधित उन्नीस सौ सत्तासी, दो हज़ार सात, दो हज़ार ग्यारह, जी एस आर नंबर एक हज़ार बावन, राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ की धारा तीन की उपधारा चार के साथ पठित धारा आठ के द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए केंद्रीय सरकार निम्नलिखित नियम बनाती है। rajbhasha niyam 1976। प्रथम नियम में इसका संक्षिप्त नाम, विस्तार के बारे में वर्णन है। नाम में इसका होगा rajbhasha niyam 1976 और इसका विस्तार जो है तमिलनाडु राज्य के अलावा संपूर्ण भारत पर है, जो राजपत्र में प्रकाशन की तारीख से प्रेरित होगा अर्थात लागू होगा। नियम संख्या दो। नियम संख्या दो में क्या है? नियम संख्या दो में आता है परिभाषाएँ। इसमें परिभाषा से संबंधित ये है कि राजभाषा अधिनियम, जैसे लिखा है राजभाषा अधिनियम, तो इसका मतलब ये हुआ कि राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ। केंद्रीय सरकार का कार्यालय अगर ऐसा लिखा हुआ है, इसका मतलब ये हुआ कि केंद्रीय सरकार का मंत्रालय, विभाग, किसी भी आयोग, समिति, अधिकरण का कोई कार्यालय या केंद्रीय सरकार के स्वामित्व में या नियंत्रण में किसी कंपनी का कार्यालय आता है तो उसको बोलेंगे केंद्रीय सरकार का कार्यालय। अगला शब्द है कर्मचारी। कर्मचारी का मतलब ये हुआ कि जो कार्यालय में नियोजित व्यक्ति है, जो भी कार्यालय में कार्य करने वाला व्यक्ति है उसको बोलेंगे कर्मचारी। एक है आएगा अधिसूचित कार्यालय। अधिसूचित कार्यालय से तात्पर्य यह होगा कि इसी में हम पढ़ेंगे नियम दस। नियम दस का उपनियम चार में जो है कुछ कार्यालयों को अधिसूचित किया गया है। अधिसूचित करने का एक क्राइटेरिया निर्धारित किया गया है, तो उसमें जो कार्यालय आएगा उसका तात्पर्य कहलाएगा अधिसूचित कार्यालय।
जैसे आ गया क्षेत्र क, तो क्षेत्र क का मतलब क्या हुआ कि क्षेत्र क का मतलब हुआ वह राज्य जो क्षेत्र क में आते हैं। क्षेत्र क में कौन कौन से राज्य आएंगे? बिहार, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, उत्तराखंड, राजस्थान और उत्तर प्रदेश। इसके अलावा दो संघ राज्य भी आएंगे जिसमें दिल्ली और अंडमान निकोबार द्वीप समूह। अब अगला आता है क्षेत्र ख, तो क्षेत्र ख में कौन कौन से राज्य आएंगे? गुजरात, महाराष्ट्र, पंजाब राज्य तथा चंडीगढ़, और चंडीगढ़ केंद्र शासित प्रदेश हो गया, दमन और दीव भी केंद्र शासित प्रदेश है। उसके बाद दादर और नगर हवेली भी केंद्र शासित प्रदेश है। और आता है क्षेत्र ग, तो क्षेत्र ग में वो राज्य आएंगे और वो संघ शासित प्रदेश आएंगे जो कि क और ख में सम्मिलित नहीं है। ऐसे भी हम ध्यान रख सकते हैं कि क्षेत्र क में वो राज्य हैं जहाँ पे प्रमुख भाषा जो है हिंदी है। क्षेत्र ख में जो है वो द्वितीय भाषा हिंदी है वहाँ पे। और उसके अलावा वहाँ जैसे गुजरात है तो मेन भाषा गुजराती है, लेकिन यहाँ के लोग हिंदी समझते और बोलते हैं। इसी प्रकार महाराष्ट्र और पंजाब राज्य का इसी क्रम में वर्गीकरण किया गया है। ग क्षेत्र में जहाँ जो हिंदी भाषी नहीं है, जैसे उड़िया, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, केरल, तमिलनाडु, ये सब जो हो जाएगा। वैसे भी तमिलनाडु में rajbhasha niyam 1976 लागू नहीं है, उसको छोड़ कर के ही बाकी सब राज्यों में विस्तार है। अब राजा rajbhasha niyam 1976 के आएंगे नियम संख्या तीन। नियम संख्या तीन में कई उपनियम है, जिसमें कि नियम संख्या तीन मुख्य रूप से राज्य और केंद्रीय सरकार के कार्यालय से भिन्न कार्यालयों के साथ पत्रादि के बारे में। केंद्रीय सरकार के कार्यालय से क्षेत्र क में किसी राज्य और संघ क्षेत्र में अगर होता है पत्राचार तो उसमें हिंदी में होगा पत्राचार। साधारण दशाओं को छोड़कर हिंदी में पत्राचार होगा। पत्र आदि साधारण दशाओं को छोड़कर, असाधारण दशाओं को छोड़कर हिंदी में होंगे। और यदि उनमें से किसी को कोई पत्र आदि अंग्रेजी में भेजे जाते हैं तो उनके साथ हिंदी अनुवाद भी भेजा जाएगा। ऐसा है नियम संख्या एक में, अगर केंद्रीय सरकार के कार्यालय से क्षेत्र क में किसी क्षेत्र क में किसी कार्यालय को अगर पत्र भेजा जाता है या किसी व्यक्ति को पत्र भेजा जाता है तो। अब इसके बाद आएगा नियम संख्या तीन का उपनियम संख्या दो। अब आया कि केंद्रीय सरकार के कार्यालय से क्षेत्र ख में अगर पत्राचार होता है तो हिंदी में होगा पत्राचार, सामान्यतः हिंदी में होगा। और यदि इनमें से किस कोई पत्राधिकारी पत्र पत्रादि अंग्रेजी में भेजे जाते हैं तो उनके साथ हिंदी अनुवाद भी होगा। लेकिन अंग्रेजी और हिंदी में भेजे जाने वाले पत्रों का अनुपात क्या होगा, यह जो है निर्भर करेगा वहाँ पे काम करने वाले व्यक्तियों पे। अब इसी में है क्षेत्र ख के किसी राज्य संघ पत्रादि अंग्रेजी में भेजे जा सकते हैं। क्षेत्र ख के किसी राज्य या संघ राज्य क्षेत्र में किसी व्यक्ति को पत्र आदि हिंदी या अंग्रेजी में भेजे जा सकते हैं, ये दो का कहना है। इसी प्रकार नियम तीन का है उपनियम तीन, इसमें है केंद्रीय सरकार के कार्यालय से क्षेत्र ग में अगर भेजते हैं कहीं भी पत्र आदि तो अंग्रेजी में होंगे। और इसका फिर उपनियम चार में क्या वर्णित है कि उपनियम एक और उपनियम दो में से किसी बात के होते हुए भी क्षेत्र ग में केंद्रीय कर्मचारी के कार्यालय से क्षेत्र क या ख में किसी राज्य या संघ राज्य क्षेत्र को या ऐसे राज्यों में किसी कार्यालय जो केंद्रीय सरकार का कार्यालय न हो या व्यक्ति को पत्रादि हिंदी या अंग्रेजी में हो सकते हैं, परंतु हिंदू में हिंदी में पत्र आदि ऐसे अनुपात में होंगे जो केंद्रीय सरकार ऐसे कार्यालयों में हिंदी का कार्य साधक ज्ञान रखने वाले व्यक्तियों की संख्या, हिंदी में पत्र आदि भेजने की सुविधाओं और उससे आनुषंगिक बातों को ध्यान में रखते हुए समय समय पर अवधारित करे। अब आते हैं नियम संख्या चार। नियम संख्या चार का में क्या आता है कि केंद्रीय सरकार के कार्यालयों के बीच पत्र आदि, यानी केंद्र सरकार के कार्यालय से केंद्र सरकार के कार्यालय के बीच पत्र आदि का कैसे होगा, किस भाषा में होगा। केंद्रीय सरकार के किसी एक मंत्रालय या विभाग और किसी दूसरे मंत्रालय या विभाग के बीच पत्र आदि हिंदी या अंग्रेजी में हो सकता है। केंद्रीय सरकार के एक मंत्रालय या विभाग और क्षेत्र क में स्थित संलग्न या अधीनस्थ कार्यालयों के बीच पत्र आदि हिंदी में होंगे और ऐसे अनुपात में होंगे जो केंद्रीय सरकार ऐसे कार्यालयों में हिंदी का कार्य साधक ज्ञान रखने वाले व्यक्तियों की संख्या हिंदी में पत्र आदि भेजने की सुविधाओं और उससे संबंधित आनुषंगिक बातों को ध्यान में रखते हुए समय समय पर अवधारित करे।
नियम संख्या चार, नियम संख्या चार में अगला उपनियम में देखेंगे, अगला खंड में है ग खंड में क्या है कि क्षेत्र क में स्थित कार्यालय के ऐसे कार्यालयों के बीच जो खंड क या खंड ख में निर्दिष्ट कार्यालय से भिन्न है, पत्र आदि हिंदी में होंगे। क्षेत्र क में स्थित केंद्रीय सरकार के कार्यालयों और क्षेत्र ख या ग में स्थित केंद्रीय सरकार के कार्यालयों के बीच पत्र आदि हिंदी या अंग्रेजी में हो सकते हैं, परंतु यह पत्र आदि हिंदी में ऐसे अनुपात में होंगे जो केंद्रीय सरकार ऐसे कार्यालयों में हिंदी का कार्य साधक ज्ञान रखने वाले व्यक्तियों की संख्या, हिंदी में पत्र आदि भेजने की सुविधाओं और उससे आनुषंगिक बातों को ध्यान में रखते हुए समय समय पर आधारित करे। सेम बात जो हम लोगों ने पीछे अभी अध्ययन किया। इसके बाद क्या बोल, ये इसी इसी नियम में वर्णित है, क्षेत्र ख या ग में स्थित केंद्रीय सरकार के कार्यालयों के बीच, यानी क्षेत्र ख और ग में आपस में जब करेगा, पत्र यदि हिंदी या अंग्रेजी में हो सकते हैं, परंतु यह पत्र आदि कर्मचारी के हिंदी के कार्य साधक ज्ञान पर निर्भर करेगा। परंतु यहाँ ऐसे पत्र आदि क्षेत्र क या क्षेत्र ख में किसी कार्यालय को संबोधित है, वहाँ यदि आवश्यक हो तो उनका दूसरी भाषा में अनुवाद पत्र आदि प्राप्त करने का करने का स्थान पर किया जाएगा। क्षेत्र ख, क्षेत्र ग में किसी कार्यालय को संबोधित है, क्षेत्र ग में किसी कार्यालय को संबोधित है, वहाँ उनकी दूसरी भाषा में अनुवाद उनके साथ भेजा जाएगा। अब क्षेत्र ग में चूँकि हिंदी का सबसे कम उपयोग है, इसलिए वहाँ उसके अनुसार दूसरी भाषा में अनुवाद भेजा जाएगा। परंतु यह और है कि यदि कोई पत्र आदि किसी अधिसूचित कार्यालय को संबोधित है तो दूसरी भाषा में ऐसा अनुवाद उपलब्ध कराने की अपेक्षा नहीं की जाएगी। अधिसूचित कार्यालय में यही है, वहाँ कार्य साधक ज्ञान रखने वाले कर्मचारियों के आधार पर अधिसूचित किया जाता है कि यह केंद्रीय सरकार का कार्यालय हिंदी में कार्य करने योग्य है। नियम संख्या पाँच, नियम संख्या पाँच में क्या विवरण है? हिंदी में पत्र आदि का उत्तर। नियम संख्या पाँच में कि हिंदी में अगर पत्र किसी ने लिख के दिया है तो उसका उत्तर कैसे देना है। तो इसमें दिया है कि नियम तीन और चार के होते हुए भी यदि हिंदी में पत्र लिखा गया है तो उसका उत्तर केंद्रीय कार्यालय से हिंदी में दिए जाएँगे। अगर कोई केंद्रीय कार्यालय को हिंदी में कोई पत्र लिखता है तो उसका जवाब केंद्रीय कार्यालय हिंदी में ही दिया देगा।
नियम संख्या छः, नियम संख्या छः में क्या है? हिंदी और अंग्रेजी दोनों का प्रयोग। अधिनियम की धारा तीन और उपधारा तीन में विनिर्दिष्ट सभी दस्तावेजों के लिए हिंदी और अंग्रेजी दोनों का प्रयोग किया जाएगा। अधिनियम की धारा देखिए लिखा, तो अधिनियम जो हम लोगों ने पीछे पढ़ा परिभाषा, अधिनियम का मतलब हुआ राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ की धारा तीन और उपधारा तीन में निर्दिष्ट सभी दस्तावेजों के लिए हिंदी और अंग्रेजी दोनों का प्रयोग किया जाएगा। ऐसे दस्तावेजों पर हस्ताक्षर करने वाले व्यक्तियों का यह उत्तरदायित्व होगा कि वह सुनिश्चित करे कि ऐसे दस्तावेज हिंदी और अंग्रेजी दोनों में तैयार किए गए हैं, निष्पादित और जारी की जा जारी की जाती है, ऐसा इंश्योर करना है हस्ताक्षर करने वाले व्यक्ति को। नियम संख्या सात में क्या वर्णित है? आवेदन और अभ्यावेदन। आवेदन कैसे करेंगे ये वर्णित है। कोई कर्मचारी आवेदन, अपील, अभ्यावेदन हिंदी या अंग्रेजी में कर सकता है। जो हिंदी में करना चाहता है आवेदन हिंदी में कर सकता है, अंग्रेजी में करना चाहेगा तो अंग्रेजी में कर सकता है। जब उपनियम एक में विनिर्दिष्ट कोई आवेदन, अपील या अभ्यावेदन हिंदी में किया गया हो और उसमें उस पर हस्त या उस पर हस्ताक्षर हिंदी में किया गया हो, उसका उत्तर हिंदी में ही दिया जाएगा। इस बात का ध्यान रखना है। तीसरा है, तीसरा उपनियम है, यदि कोई कर्मचारी चाहता है कि सेवा संबंधी विषयों जिनके अंतर्गत अनुशासनिक कार्रवाई कार्रवाई अभी है से संबंधित कोई आदेश या सूचना जिसका कर्मचारी पर तामील किया जाना अपेक्षित है, यथास्थिति हिंदी या अंग्रेजी में होना चाहिए, तो वह उसे असम्यक अविलंब के बिना उसी भाषा में दी जाएगी। अब इसमें अगर कोई कर्मचारी पे किसी तरह का आरोप लगता है, अगर वो चाहता है कि वो जो है आरोप हमको अंग्रेजी में दिया जाए तो अंग्रेजी में दिया जाएगा, और अगर हिंदी में माँगता है तो हिंदी में उसको दिया जाएगा। तो अगला नियम क्या है देख लेते हैं। नियम संख्या आठ। नियम संख्या आठ में टोटल चार उपनियम दिख रहा है। नियम संख्या आठ का एक पहला उपनियम है कि केंद्रीय सरकार के कार्यालयों में टिप्पणी का लिखा जाना। टिप्पणी कैसे लिखेंगे उसका उपनियम एक है कि कोई कर्मचारी किसी फाइल पर टिप्पणी या कार्यवृत्त हिंदी या अंग्रेजी में लिख सकता है। जैसे कोई अपना चार्ज बुक भरता है तो हिंदी या अंग्रेजी किसी भी भाषा में वो भर सकता है, और उससे यह अपेक्षा नहीं की जाएगी कि वह इसका अनुवाद दूसरी भाषा में प्रस्तुत करे। यानी अगर वो अंग्रेजी में लिखता है तो ऐसा नहीं है कि उसको हिंदी में उसका अनुवाद भी लिखना है, ऐसा उससे अपेक्षा नहीं किया जाएगा। केंद्रीय सरकार का कोई भी कर्मचारी जो हिंदी का कार्य साधक ज्ञान रखता है, हिंदी में किसी दस्तावेज के अंग्रेजी अनुवाद मांग नहीं सकता। अगर वो मांग सकता है, एक शर्त है उसमें कि अगर वो दस्तावेज विधिक है या तकनीकी प्रकृति का है तो वो अंग्रेजी अनुवाद मांग सकता है।
अन्यथा उसे अंग्रेजी अनुवाद नहीं मिलेगा अगर उस व्यक्ति को हिंदी का कार्य साधक ज्ञान प्राप्त है तो। यदि प्रश्न उठता है कि कोई भी दस्तावेज विधिक या तकनीकी प्रकृति का है या नहीं, तो यह तय करेगा विभाग के कार्यालय का प्रधान। उपनियम चार में है, उपनियम एक में किसी बात के होते हुए भी केंद्रीय सरकार आदेश द्वारा ऐसे अधिसूचित कार्यालयों को निर्दिष्ट कर सकती है जहां ऐसे कर्मचारी द्वारा जिन्हें हिंदी में प्रवीणता प्राप्त है, टिप्पणी, प्रारूपण और ऐसे अन्य शासकीय प्रयोजनों के लिए जो आदेश में विनिर्दिष्ट किए जाएं, केवल हिंदी का प्रयोग किया जाएगा। उपनियम उपनियम एक के होते हुए भी उपनियम चार में ऐसा है कि अगर प्रवीणता प्राप्त है किसी कार्यालय कर्मचारी को तो वहाँ का ऑफिसर उसको बोल सकता है कि भाई तुमको काम जो है अपना काम हिंदी में ही करना होगा। नियम संख्या आएगा नौ। नियम संख्या नौ में क्या है? हिंदी में प्रवीणता। अब हिंदी में प्रवीणता कैसे मानेगा कि कोई व्यक्ति हिंदी में प्रवीणता प्राप्त कर लिया है, तो उसके बारे में इसमें नियम बताया गया है। इसमें क नियम, पहला क है नियम कि यदि किसी कर्मचारी ने मैट्रिक परीक्षा या समतुल्य या समतुल्य या उससे ऊपर की कोई परीक्षा हिंदी माध्यम से अगर उत्तीर्ण की है, अगर उसकी पढ़ने की मीडियम हिंदी है, एग्ज़ाम देने का मीडियम हिंदी है, तो अगर वो एसएससी या उससे समतुल्य या उससे ऊपर की कोई परीक्षा अगर हिंदी मीडियम से पास करता है तो मान लिया जाएगा कि वो हिंदी में प्रवीण है। ख में है कि स्नातक परीक्षा या समतुल्य या उससे ऊपर किसी अन्य परीक्षा में हिंदी को एक वैकल्पिक विषय के रूप में लिया है। अगर कोई भले ही वो अंग्रेजी मीडियम में पढ़ रहा हो, लेकिन अगर उसको उसने वैकल्पिक विषय के रूप में हिंदी लिया है स्नातक तक या उससे अधिक तक, तो हम कहेंगे कि वह व्यक्ति हिंदी में प्रवीण है। यदि वह नियम नियमों से उपबद्ध रूप में यह घोषणा करता है कि वह हिंदी में प्रवीणता प्राप्त है, और अगर नियम के तहत जो है अगर कोई भले ही वो एसएससी हिंदी मीडियम से नहीं किया हो या कोई सब्जेक्ट के साथ ग्रेजुएशन नहीं किया हो हिंदी सब्जेक्ट के साथ, तो भी अगर वो घोषणा करता है कि वो हिंदी में प्रवीणता प्राप्त कर लिया है, तो उसके बारे में यह समझा जाएगा कि उसने हिंदी में प्रवीणता प्राप्त कर ली है। अब आते हैं rajbhasha niyam 1976 का नियम संख्या दस। नियम संख्या दस में क्या है? पहला उपनियम है कार्य साधक ज्ञान। हिंदी का कार्य साधक ज्ञान के बारे में बताया गया है नियम संख्या दस में।
तो नियम संख्या दस का उप नियम एक में है कि क यदि किसी कर्मचारी ने मैट्रिक पर परीक्षा या समतुल्य या उच्चतर परीक्षा हिंदी विषय के साथ उत्तीर्ण कर ली है तो माना जाएगा उसे कार्य साधक ज्ञान प्राप्त है। अथवा केंद्रीय कर्मचारी की हिंदी परीक्षा योजना के अंतर्गत आयोजित प्राज्ञ परीक्षा या आदि सरकार द्वारा किसी विशिष्ट प्रवर्ग के पदों के संबंध में इस योजना के अंतर्गत कोई निम्न स्तर परीक्षा विनिर्दिष्ट है, अगर वो उत्तीर्ण कर लिए, विनिर्दिष्ट मतलब पहले से ही निश्चित कर लिया गया है, तो उत्तीर्ण कर लिया है तो हम कहेंगे कि वो कार्य साधक ज्ञान प्राप्त कर लिया है। तीसरा है, केंद्रीय सरकार द्वारा इस नियमित विनिर्दिष्ट कोई परीक्षा उत्तीर्ण कर लिया। अगर केंद्रीय सरकार कोई ऐसा एग्जाम चलाता है जिसको पास कर लेने के बाद कहा जाएगा कि हिंदी कार्य साधक ज्ञान मिल गया है, तो तो अगर कोई कर्मचारी इसमें भाग लेकर के एग्जाम पास हो जाता है तो कहा गया कि उस कर्मचारी ने हिंदी का कार्य साधक ज्ञान प्राप्त कर लिया है। अथवा इन नियमों के युक्त प्रारूप में कोई घोषणा करता है कि ऐसा ज्ञान प्राप्त कर लिया है तो उसके बारे में यह समझा जाएगा कि उसने हिंदी का कार्य साधक ज्ञान प्राप्त कर लिया है। अब इसका नियम नंबर दस का उप नियम दो में पढ़ते हैं। केंद्रीय सरकार के किसी कार्यालय में कार्य करने वाले कर्मचारियों में से 80 प्रतिशत ने हिंदी का कार्य साधक ज्ञान प्राप्त कर लिया है तो उस कार्यालय के कर्मचारी के बारे में सामान्यतः यह समझा जाएगा कि उन्होंने हिंदी का कार्य साधक ज्ञान प्राप्त कर लिया है। अगर 80 प्रतिशत हिंदी में कार्य साधक है तो बाकी लोग भी मान लेते हैं कि उसने हिंदी में कार्य साधक ज्ञान प्राप्त कर लिया है। केंद्रीय सरकार या तीसरा उपनियम है, केंद्रीय सरकार या केंद्रीय सरकार द्वारा इस निमित्त विनिर्दिष्ट कोई अधिकारी यह अवधारित कर सकता है कि केंद्रीय सरकार के किसी कार्यालय के कर्मचारियों ने हिंदी का कार्य साधक ज्ञान प्राप्त कर लिया है या नहीं। यानी ये कोई ऑफिसर्स का है कि उसके ऑफिस में जो लोग काम कर रहे हैं उसने हिंदी का कार्य साधक ज्ञान प्राप्त कर लिया है कि ये घोषणा करना उनका काम है। केंद्रीय सरकार के जिन कार्यालयों में कर्मचारियों ने हिंदी का कार्य साधक ज्ञान प्राप्त कर लिया है उन कर्मचारियों के नाम राजपत्र में अधिसूचित किए जाएंगे। परंतु अभी केंद्रीय सरकार की राय है कि किसी अधिसूचित कार्यालय में काम करने वाले और हिंदी का कार्य साधक ज्ञान रखने वाले कर्मचारियों का प्रतिशत किसी तारीख में से उप नियम दो में निर्दिष्ट प्रतिशत से कम हो गया, यानी अस्सी प्रतिशत से कम हो गया, तो वह राजपत्र में अधिसूचना द्वारा घोषित कर सकता है कि उक्त कार्यालय उस तारीख से अधिसूचित कार्यालय में नहीं रह गया है। अब देखिए, अधिसूचित कार्यालय हम लोग पढ़े थे, ये नियम संख्या दस का उपनियम संख्या चार में वर्णित है कि अधिसूचित कर्मचारी कौन कहलाएगा कि जिसमें कि कार्य साधक ज्ञान करने वाले, कार्य साधक ज्ञान प्राप्त करने वाले व्यक्तियों की संख्या अस्सी परसेंट से ज़्यादा हो।
rajbhasha niyam 1976 का नियम संख्या ग्यारह ग्यारह में है मैनुअल संहिताएँ, प्रक्रिया संबंधी अन्य सही साहित्य लेखन सामग्री। इसमें क्या है केंद्र सरकार का नियम वो देख लेते हैं। उपनियम एक में केंद्रीय सरकार के कार्यालयों से संबंधित सभी मैनुअल संहिताएँ और प्रक्रिया संबंधी अन्य सही साहित्य हिंदी और अंग्रेजी दोनों में द्विभाषिक रूप पर यथास्थिति मुद्रित या साइक्लोस्टाइल किया जाएगा, प्रकाशित किया जाएगा। ये है साहित्य के बारे में। केंद्रीय सरकार के किसी कार्यालय में प्रयोग किए जाने वाले रजिस्टरों, और ये देखिए उपनियम संख्या दो में क्या है कि जो रजिस्टर डे डे टू डे भरने का रहता है वह बाईलिंगुअल होगा, मतलब शीर्षक हिंदी और अंग्रेजी दोनों में होंगे। केंद्रीय सरकार के किसी कार्यालय में प्रयोग के लिए सभी नामपट, सूचना पट जो भी रहेगा उसमें शीर्ष और लिफाफे पर उत्कीर्ण लेख सभी जा रहेगा, हिंदी और अंग्रेजी दोनों में लिखा जाएगा। अब इसमें है कि मुद्रित उत्कीर्ण होगी, परंतु कोई केंद्रीय सरकार ऐसा करना आवश्यक समझती है तो वह साधारण या विशेष आदेशों द्वारा केंद्रीय सरकार के किसी कार्यालय को इस नियम के सब सभी या किन्हीं उपबंधों से छूट दे सकती है। चाहे तो तीनों के तीनों से छूट उसमें मिल सकता है। अब है नियम संख्या बारह। नियम संख्या बारह यानी rajbhasha niyam 1976 का लास्ट नियम है। नियम संख्या बारह का उपनियम एक में क्या बोला गया है वो देख लेते हैं। उपनियम एक में बोला गया है, नियम संख्या बारह के उपनियम एक में अनुपालन का उत्तरदायित्व केंद्रीय सरकार के प्रत्येक कार्यालय के प्रशासनिक प्रधान का होगा। जो भी अनुपालन, जो भी नियम बनाया गया है उसका अनुपालन का दायित्व होगा प्रशासनिक प्रधान को। वह यह सुनिश्चित करे कि अधिनियम और इन नियमों के उपबंधों और उपनियम दो के अधीन जारी किए गए निर्देशों का समुचित रूप से अनुपालन हो रहा है, यह इंश्योर करना है। और इस प्रयो-, प्रायोजन के लिए उपयुक्त और प्रभावी, प्रभावकारी जांच के लिए उपाय करे। अगर उसको लगा, लगे कि कोई इसमें गड़बड़ है तो वो जांच करवा सकता है। केंद्रीय सरकार के अधिनियम और इस नियमों के उपबंधों के सम्यक अनुपालन के लिए अपने कर्मचारी और कार्यालयों को समय-समय पर आवश्यक निर्देश जारी कर सकती है। केंद्रीय सरकार इसमें फिर नियम संख्या बारह के उपनियम दो में यह फिर वापस अधिकार है कि केंद्रीय सरकार अधिनियम और नियमों को उपबंधों में जो अनुपालन नहीं हो रहा है ठीक से, तो उसको अनुपालन कराने के लिए वो उसको आवश्यक निर्देश जारी कर सकता है।
अब हमारा rajbhasha niyam 1976 यहाँ पे समाप्त हो गया। हमने बारह नियम का जो है संक्षिप्त विवरण किया। अब इसे हम एक से दो बार देखें और सुनेंगे तो कुछ न कुछ हमें rajbhasha niyam 1976 के बारे में जानकारियाँ प्राप्त हो जाएगी। Thank you, धन्यवाद।